हेलो फ्रेंड्स तो welcome to Panacea for librarians classes. I hope you all are well. तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है BOOK TRANSACTION SYSTEM in traditional and modern time. तो देखिए ट्रेडिशनल टाइम में हमारा आता है रजिस्टर सिस्टम, जो इसमें आता है day book method, ledger system, फिर डमी सिस्टम, कार्ड मेथड जिसमें न्यूयॉर्क मेथड, ब्राउनी मेथड आता है, टेम्पोररी सिस्टम और फिर Detroit self charging and discharging method. Modern method में हमारा आता है R F I D, bar code and Q R code. अब देखिए डे बुक मेथड क्या होता है, जैसे हम लोग कोई भी इंस्टीट्यूशन में जब हम लोग एंट्री करते हैं तो हम लोग को एक रजिस्टर दिया जाता है। उसमें क्या होता है कि ऊपर कॉलम्स बनाए जाते हैं कि नाम, पहले तो नंबर्स दिया जाता है, फिर स्टूडेंट के नेम, फिर उसके बाद कब एंट्री किया है, फिर कब एग्जिट किया है। और जब हम लोग जब एग्जिट करते हैं तो हम लोग वो पेज ढूंढते हैं जहाँ पे हमारा नाम लिखा हो और उसके बाद हम लोग वहाँ पे अपना एग्जिट का टाइमिंग लिखते हैं। सेम वही है डे बुक मेथड। इसमें भी क्या होगा, एक रजिस्टर बना दिया जाता है, उसमें बुक का नाम, उसके I S B N number, accession number, जो भी है सब कुछ डिटेल्स ऊपर लिख दिया जाता है। फिर आपने कब वो बुक ली, आप किस टाइम पे ले रहे, वो सब लिखा जाएगा। जब आप इशू जब आप रिटर्न करने जाएँगे तो लाइब्रेरियन क्या करेगा कि वो पेज ढूंढेगा जहाँ पे आपका नाम लिखा हुआ है और देन उसके बाद क्या करेगा, आपको उसमें रिटर्न डेट लिख के तब आपसे बुक वापस लेगा। ये होता है डे बुक मेथड। और लेजर मेथड में क्या होता है कि इसमें बहुत टाइम कंज्यूमिंग होता है। तो लेजर मेथड में क्या करेगा कि लेजर मेथड में क्या होगा कि एक पेज में ही, रजिस्टर के एक पेज में एक मेंबर के लिए एक पेज एलोकेट कर दिया जाएगा और उसके बाद जैसे ही और एक नंबर दिया जाएगा। जैसे ही आपने वो बुक लौटाई तो लाइब्रेरियन क्या करेगा, रजिस्टर में आपके नाम का जो पेज है वो ओपन करेगा और इसमें आपसे जितने भी, आपसे रिलेटेड जितने भी डिटेल्स है कि आप कौन सी बुक ले रहे हैं, कब ले रहे हैं, वो सब क्या करेगा, मेंशन करता जाए। फिर इसी तरह कोई और मेंबर होगा तो उसके नाम पे भी एक पेज एलोकेट किया जाएगा। ये होता है हमारा पूरा लेजर मेथड। और day book method. Dummy system में क्या होता है, मान लीजिए कि कोई बुक है और ये मान लीजिए कि ये बुक है और ये आपने इशू की, तो एक जो है लाइब्रेरी में एक सेल्फ क्रिएट किया रहेगा जो कि डमी सेल्फ लिखा रहेगा उसके ऊपर। इसमें क्या है कि मान लीजिए कि ये बुक मैंने ले ली और इसके बाद लाइब्रेरियन क्या करेगा, इसी बुक का जो डमी बुक मतलब कि नकली बुक क्या करेगा, यहाँ पे इस सेल्फ पे रख देगा और उसमें उस बुक का कार्ड भी रखेगा कि इस इस रीडर ने ये बुक इशू कर ली। अब क्या होगा कि जैसे आप इसी बुक आप आए और आप भी इसी बुक को मांग रहे हैं, तो क्या लाइब्रेरियन क्या करेगा, डमी सेल्फ की तरफ जाएगा और देखेगा कि इस बुक का डमी बुक इस डमी सेल्फ पे रखा हुआ है क्या। अगर हाँ तो अगर रखा हुआ है तो इसका मतलब लाइब्रेरियन समझ जाएगा कि ये बुक क्या हो चुकी है, इशू हो चुकी है। उसमें से उसका कार्ड देखा कि रिटर्निंग डेट कब है, वो आपको रिटर्निंग डेट बता दे, तब आप आइए और उस अगर वो बुक ने पहले वाले रीडर ने बुक वापस कर दी तो वो आपको क्या करेगा कि बुक वापस आपको इशू कर देगा। तो ये हमारा होता है डमी सिस्टम। अब कार्ड मेथड में क्या होता है, न्यूयॉर्क मेथड और ब्राउनी मेथड। अब देखिए न्यूयॉर्क मेथड क्या होता है कि ये जो है न्यूयॉर्क यूएसए में सबसे पहले इंट्रोड्यूस किया गया था कब? 1900 में। कौन से स्टेट में यूएसए के? तो न्यू न्यू जर्सी। अब देखिए इसमें जो है कि ये दो कार्ड सिस्टम पे बेस्ड है। इसमें जो कौन कौन से मटेरियल्स यूज़ होते हैं, book pocket, date slip and book card. इसका जो साइज है five inch cross three inch, five inch cross three inch, date slip का भी, बुक कार्ड का four inch cross two inch. और किसके द्वारा दिया गया था? तो जॉन कॉटन डाना के द्वारा। अब देखिए ब्राउनी चार्जिंग सिस्टम क्या होता है, एक और पॉइंट है जिसमें कि इसमें मेंबरशिप नंबर क्या होता है, अवेलेबल रहता है। अब देखिए इसको किसने दिया है, नीना ब्राउन ने, कब? 1895 में। इसमें भी कौन कौन से मटेरियल्स यूज़ होते हैं, बुक पॉकेट, डेट स्लिप और बुक कार्ड। इसका भी सेम है साइज जो कि न्यूयॉर्क चार्जिंग सिस्टम है। ये देखिए ब्राउनी और न्यूयॉर्क चार्जिंग सिस्टम दोनों ही सेम है, बस इसमें एक ही डिफरेंस है कि ब्राउनी चार्जिंग सिस्टम में आपको कोई भी इंफॉर्मेशन ये नहीं मिलेगा कि ये बुक जो है किसके द्वारा इशू किया गया है, किसने ये बुक जो है इशू किया, आपको रीडर से से रिलेटेड आपको इन्फॉर्मेशन नहीं मिलेगा। लेकिन न्यूयॉर्क चार्जिंग सिस्टम में क्या होता है कि आपको मेंबरशिप का नंबर पता रहेगा कि आ, इस ये इस मेंबर ने क्या किया है, ये बुक को इशू किया है, तो आपको इसमें रीडर से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन मिलेंगे। तो यही डिफरेंस है न्यूयॉर्क और ब्राउनी चार्जिंग सिस्टम का, बस एक, बाकी दोनों में सेम है। बस आ, ये किसने दिया, जॉन कार्टन डाना ने, ये नीना नीना ब्राउन ने 1895 और ये 1900 में। अब देखिए आपसे यहाँ पे दो क्वेश्चन इस तरीके से पूछा जाएगा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है कि बुक जो कि हम लोग यूज़र से लेते हैं और देते हैं, getting books back from the users and releasing the borrowers is known as, तो इसको हम लोग क्या बोलते हैं, डिस्चार्जिंग। मतलब कि बुक को अगर हम लोगों ने वापस कर दिया, जो रीडर है वो बुक क्या कर रहा है कि लाइब्रेरियन से ले रहा है, तो वो किस तरीके का, तो डिस्चार्जिंग मेथड कहलाता है। अब उसके बाद अगर आपसे पूछा जाए कि डे बुक मेथड और लेडजर मेथड किसके अंतर अंदर आता है, तो रजिस्टर मेथड के अंदर, रजिस्टर मेथड के अंदर क्या आता है, day book method and ledger method. अब देखिए टेम्प्रोरी स्लिप सिस्टम में क्या होता है कि एक स्लिप दिया जाएगा, एक रीडर को दिया जाएगा, एक लाइब्रेरियन रखेगा, उसमें बुक से रिलेटेड जो भी है वो सब स्लिप में लिखा रहेगा। फिर Detroit self charging and discharging method क्या है, तो ये क्या है, सेल्फ सिंप्लीफाइड वर्जन है किसका, न्यूयॉर्क चार्जिंग सिस्टम का। ये भी बहुत बार क्वेश्चन प्रीवियस ईयर में आ चुका है कि what is the simplified version of Detroit self charging and discharging method. Option में रहेगा आपसे Kardex method, three card system, Nina Brownie method and New York method. तो आपको टिक लगाना है कि न्यूयॉर्क मेथड जो है सिंप्लीफाइड वर्जन है किसका, Detroit self and charging and discharging method. इसमें क्या होता है कि रीडर जो है खुद से बुक का का जो कार्ड है उस पर अपना सारा इन्फॉर्मेशन लिखता है, एंड then जो लाइब्रेरियन है वो क्या करेगा, ड्यू डेट और जो बुक का एक्सेशन नंबर है वो क्या करेगा, उस पर स्टैम्प मारेगा, बाकी सारा काम रीडर खुद करेगा। अब देखिए मॉडर्न में हमारा आता है R F I D, bar code and Q R code.
आर एफ़ आई डी पे हम लोग को ज़्यादा फोकस करना है क्योंकि हम लोग मॉडर्न टाइम पे इसी मेथड को यूज़ कर रहे हैं। इसको जो है 1983 में इन्वेंट किया गया था किसके द्वारा? चार्ल्स वाल्टन के द्वारा। इसका फुल फॉर्म क्या है? तो रेडियो फ्रिक्वेंसी आइडेंटिफिकेशन। इसमें तीन कंपोनेंट्स यूज़ होते हैं, टैग्स, रीडर्स या सेंसर बोल सकते हैं, सर्वर या डॉकिंग स्टेशन भी बोल सकते हैं। इसमें जो टैग यूज़ होते हैं वो दो टाइप के, एक तो active tag and passive tag. तो लाइब्रेरी में जो R F I D technology के यूज़ होता है उसमें किस टाइप का टैग यूज़ होता है? तो पैसिव टैग का यूज़ होता है। अगर आपसे पूछा जाए कि सबसे पहले कौन सी यूनिवर्सिटी में R F I D technology का यूज़ हुआ था, तो रॉकफेलर यूनिवर्सिटी, ये एक टाइप की एकेडमिक लाइब्रेरी थी। तो आपसे पूछा जाए कि किस टाइप की आ, किस यूनिवर्सिटी में, तो रॉकफेलर यूनिवर्सिटी कहाँ की है? तो यूएसए की है। अगर आपसे पूछा जाए कि किस पब्लिक लाइब्रेरी में सबसे पहले R F I D technology system का यूज़ हुआ, तो फार्मिंगटन कम्युनिटी पब्लिक लाइब्रेरी, ये भी यूएसए की लाइब्रेरी है। अब देखिए 1983 में R F I D system आया और अगर आपसे पूछा जाए कि लाइब्रेरी में किस ईयर से जो है R F I D technology का यूज़ होना शुरू हुआ है, तो 1999 में आया। ये कब है? 1983 में। और लाइब्रेरी में कब से यूज़ होना शुरू हुआ है? तो 1999 में। इसमें भी, यहाँ भी रॉकफेलर यूनिवर्सिटी में भी 1999 से ही शुरू हुआ है और फार्मिंगटन पब्लिक लाइब्रेरी में भी 1999 से, दोनों यूएसए की लाइब्रेरी है। देखिए इसमें अब जो ये हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी देता है और ये सिंप्लीफाइड वर्जन है। अब देखिए कि इसके कुछ स्टैंडर्ड्स है, जैसे I S O one five six nine three, I S O eighteen thousand three, फिर S I P two, N C I P, I S O, I S P two eight I S O होगा, sorry two eight five six zero. अब देखिए इसके कुछ आपको याद रखना है कि जैसे I S O one five six nine three जो है ये एक इंटरनेशनल स्टैंडर्ड है, ये डील करता है टैग और जो रीडर के जो रीडर से जो रिलेटेड सॉफ्टवेयर उससे मैक्सिमम जो है thirteen point fifty six frequency mega hertz frequency पे वर्क करता है। मैक्सिमम जो है रीडर का डिस्टेंस होना चाहिए two twenty nine fifty nine inches या वन पॉइंट फाइव मीटर, तो भी क्या हो जाएगा R F I D technology इसमें वर्क कर जाएगा। I S O eighteen zero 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 three में क्या होगा, ये भी एक टाइप का इंटरनेशनल स्टैंडर्ड है, ये twenty four inches minimum limited कहाँ तक, ट्वेंटी फोर इंचेस डिस्टेंस तक ही ये वर्क करेगा। एस I P to में क्या होता है कि इसका फुल फॉर्म क्या है, standard interchange protocol. N C I P को जो एन सी I P ने क्या किया, अब इस मेथड को क्या किया, रिप्लेस कर दिया है। N N C I P का फुल फॉर्म आपसे पूछा जाता है तो ये भी फुल फॉर्म आपको ओनली याद रखना है। तो एन सी I P को किसने किसके द्वारा डेवलप किया गया, तो नेशनल इंफॉर्मेशन स्टैंडर्ड ऑर्गेनाइजेशन। और एन सी I P का फुल फॉर्म क्या है, तो Nisshin inter Nisshin circulation interchange protocol. Protocol कौन से प्रोटोकॉल पे बेस्ड है, तो Z three nine point eight three. अब देखिए I S O two eight five six zero जो है तीन पार्ट में डिवाइडेड है, part one, part two, part three. Part one जो है डील करता है डाटा मॉडल और डाटा एलिमेंट से। पार्ट टू और पार्ट थ्री जो है data on text, encoding the data on text, इस इससे रिलेटेड है। तो आपको याद रखना है कि इसमें कितने टाइप के स्टैंडर्ड्स का यूज़ होता है। आई स्टैंडर्ड्स के से जो रिलेटेड डिटेल्स है उससे आपसे ज़्यादा इन्फॉर्मेशन नहीं पूछा जाएगा। आपसे ओनली एन सी I P और I S I P का फुल फॉर्म पूछा जाएगा और इसके कुछ स्टैंडर्ड जो स्टैंडर्ड्स हैं वो पूछा जाएगा। और उसके बाद इसके जो कुछ एडवांटेजेस हैं, जैसे कि फास्टर है, परफेक्ट ट्रैकर है, सेल्फ चार्जिंग है, बेटर बारकोड से बेटर है, सिक्योरिटी हंड्रेड परसेंट देता है, तो ये सारे कुछ एडवांटेजेस हैं इसके। अब देखिए बारकोड किसके द्वारा इन्वेंट किया गया, तो Norman Joseph Woodland and Bernard Silver के द्वारा। ये मशीन रीडेबल ऑप्टिकल लेवल है। बारकोड के बारे में आप लोग को पता हो, जैसे हम लोग मॉल में जाते हैं तो कोई भी सामान हम लोग लेते हैं तो सामान जो भी वहाँ पे वर्कर होते हैं वो क्या करते हैं, सामान और जो उनके पास चीज़ रहती है उसको क्या करते हैं, यहाँ से बारकोड पे वो लाइट करते हैं। उसके बाद जो भी सारा इन्फॉर्मेशन है स्कैन करने के बाद जो भी सारा इन्फॉर्मेशन वो कंप्यूटर पे आता है। तो बारकोड में क्या होता है कि डिस्टेंस है, आप लोग कोई भी चीज़ को नहीं इशू कर सकते, मतलब बुक और जो रीडर है वो एकदम से सामने ही होना चाहिए, तभी बारकोड वाला मेथड क्या करेगा, काम करेगा। लेकिन R F I D method distance पे भी रहने से क्या करेगा, वर्क कर जाएगा। क्यू आर कोड क्या होता है, इसका फुल फॉर्म होता है क्विक रिस्पॉन्स कोड। इसको सबसे पहले डिज़ाइन किया था 1994 में, किसके द्वारा, तो ऑटोमेटिक इंडस्ट्री ऑफ जापान। इसके बाद देखिए कुछ क्वेश्चन है जो इस टॉपिक से रिलेटेड है वो पूछा जाता है। सबसे पहले कि सिंप्लीफाइड वर्जन क्या है डेट्रॉइट सेल्फ चार्जिंग सिस्टम का, तो New York charging system. Dummy system में जो डमी का जो सेल बनाया जाता है वो किससे, तो वुड से। बी स्पीकिंग टर्म का क्या मतलब होता है, तो बी स्पीकिंग टर्म का मतलब होता है reservation of books. Two card system हमने देख लिया, न्यूयॉर्क है और ब्राउनी है। और थ्री कार्ड सिस्टम क्या होता है, तो रंग थ्री कार्ड सिस्टम किसके द्वारा दिया गया, तो रंगनाथन के द्वारा। पूछा जाए अगर आपसे कि electrically operated book charging system किसके द्वारा इंट्रोड्यूस किया गया है, तो गेलॉर्ड ब्रदर्स, कब, तो 1932 में। और कुछ क्वेश्चन है जैसे कि न्यूयॉर्क चार्जिंग सिस्टम किसने दिया है, तो John Cotton Dana. Brownie charging system किसने दिया है, कौन से ईयर में ब्राउनी चार्जिंग सिस्टम आया है, कौन से ईयर में न्यूयॉर्क चार्जिंग सिस्टम आया है। मॉडर्न में आप लोग कौन कौन से सिस्टम्स को यूज़ कर रहे हैं, ट्रेडिशनल सिस्टम का कौन कौन सा एग्जाम्पल है। आपसे पूछा जाए कि ट्रेडिश इस तरीके से क्वेश्चन रहेगा कि क्वेश्चन आपसे लिखा जाएगा कि ट्रेडिशनल सिस्टम, ट्रेडिशनल टाइम पे बुक चार्जिंग सिस्टम के लिए कौन कौन से मेथड यूज, उसमें ऑप्शन रहेगा रजिस्टर मेथड, फिर आपसे ऑप्शन में रहेगा डमी सिस्टम, फिर आपसे ऑप्शन में रहेगा कि कार्ड सिस्टम, और फोर्थ में आपसे लिखा जाएगा फाइल। तो आपको पूछा जाए कि इसमें से कौन सा मेथड है जो जो ट्रेडिशनल टाइम पे बुक चार्जिंग सिस्टम के लिए यूज़ नहीं होता है, तो आप लोगों को क्या टिक लगाना है, फाइल। तो आपको पता होना चाहिए कि ट्रेडिशनल टाइम पे कौन कौन से मेथड यूज़ किए जाते थे, register system, card system, dummy system, traditional self system, Detroit self charging and discharging method. तो ये था हमारा पूरा book transaction system in modern and traditional and modern time. I hope आप लोग को समझ में आया होगा। तो थैंक यू फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक हंसते रहेगा पढ़ते रहेगा। Thank you.